नमस्ते दोस्तो आज हम आपको आल्स गर निविलाइजर कैसे इस्तमाल करना है इसके बारे में जानकारी देगे जिसको इस्तमाल करना बहुत ही आसान है पहले हम आपको बता दें बॉक्स को कैसे खोलना है यहाँ पे एक स्टिकर दिया हुँ है और ज़ा उपर कर लिजिए एक ही छोटा सा सेक्शन को बहार निका लिए और उपर वाले कवर को बहार खीश भीजे इसमें से अपना सबसे पहले नुपलाइजर कंप्रेशर निकालिए यह आपका नुपलाइजर कंप्रेशर यूनिट है यह आपकी नुपलाइजर किट है जिसके बारे में पूरी डेटेल अंदर कवर में दी जाती है इसके साथ आपको एक पूरा डिटेल्ड मैनुल बिलता है जिसको इस्तमाल करने से पहले अब थोड़ा सा टाइम एकाल के जरूर पढ़िएगा साथ ने नुबलाइजर कब स्पेशली डिजाइन किया गया है और जोल की तरफ से उसके बारे में different settings भी गई है कि कौन से आपके human airways में ये कब इस्तमाल किया जाता है अगर आपको box में नहीं रखना है तो हम एक छोटा सा storage bag देते हैं जब आप इस्तमाल करें उसके बाद अपना compressor unit और kit को इस storage bag में रख सकते हैं अब हम आपको बता दें कि आपका compressor unit कैसे काम करता है और इसके साथ दी गई जो असेसरी है निवलाइजर के लिए वो आपने कैसे इस्तमाल करनी है सबसे पहले आप इसके seal को open कीजिए अब हम देखें कि आपकी निवलाइजर किट में क्या-क्या समान मिलता है यह है आपका निवलाइजर का इसमें आपके साथ मिलता है एक adult mask एक child mask एक mouthpiece और connect करने के लिए आपको आपका निवलाइजर कैसे इस्तमाल करना है आपका डॉक्टर आपको क्या recommend कर रहा है कौन सी medicine आपको कप में डालके निवलाइज करना है वो market में बहुत सारी आती है आप chemist से ना direct लेके अगर आपका जो doctor है आपको अगर निवलाइजर इस्तमाल करने के लिए कह रहा है recommend कर रहा है तो आप Allswell निवलाइजर पे rely कर सकते हैं और market से doctor का argument क्या हुआ rescue ले सकते हैं जो इस तरीके से लिखाई देता है इस rescue को आप अपने निवलाइजर कप में यहाँ पे उपर से डाल देते हैं यह 5 ml का rescue होता है डॉक्टर आपको 5 ml इस्तमाल करने के लिए दे रहा है या वो कह रहा है कि 5 ml आपने इस्तमाल करना है तो आप 2 rescue डाल सकते हैं यह 2 ml का एक rescue मिलता है डिपेंड करता है कि आपको किस symptoms के लिए अपनी treatment लेनी है उसी हिसाब से आप market से drug लेगे जो आपको doctor recommend करेगा अब हम आपको new laser compression unit जो है इसको power plug में connect करके और कैसे use किया जाए चाहे घर में बड़े को इस्तमाल करना है या किसी बच्चे को इस्तमाल करना है उसके बारे में जानगारी देगे